Promotion क्या होता है? Promotion का मतलब होता है कि method used by business to make customer aware of its product, यानी कि कोई सभी मेथड जिसको यूज़ करके कस्टमर जो, जो ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, जो बिजनेस होते हैं, वो अपने प्रोडक्ट के बारे में कस्टमर को अवेयर करते हैं। यानी promotion refers to any type of marketing communication use to inform, persuade और remind the target audience about its product. अपने प्रोडक्ट के बारे में टारगेट ऑडियंस को किसी भी प्रोडक्ट के बारे में इन्फॉर्म करना, परसुएड करना, रिमाइंड करना ही क्या कहलाता है? Promotion कहलाता है। वो एडवर्टाइजमेंट हो सकता है, वो sales promotion हो सकता है, publicity हो सकती है, डिजिटल marketing हो सकता है, फिर कोई और तरीका हो सकता है। तो ऑब्जेक्टिव ऑफ Promotion क्या हो गया, यानी कि Promotion का मकसद क्या होता है? तो सबसे पहला है टू प्रोवाइड इन्फॉर्मेशन। ये बेसिक मोटिव होता है किसी भी प्रमोशनल एक्टिविटी का कि यहाँ पे कस्टमर को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है, जैसे कि प्रोडक्ट कहाँ अवेलेबल होगा, प्रोडक्ट के फीचर्स क्या है, प्रोडक्ट का यूजेस क्या है, प्रोडक्ट की प्राइसिंग क्या है, ये सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन जो है वो Promotion का यूज़ करके जो है कस्टमर तक पहुंचाई जाती है। दूसरा ऑब्जेक्टिव है टू स्टिमुलेट डिमांड, यानी कि डिमांड को बढ़ाना। यहाँ पे क्या होता है कि जब आप Promotion करेंगे तो आपके प्रोडक्ट के बारे में अवेयरनेस फैलेगी, लोग आपके प्रोडक्ट के बारे में जानेंगे, तो उससे उनका इंटरेस्ट भी बनेगा और वो आपके प्रोडक्ट को परचेज करेंगे। जब परचेज करेंगे तो डिमांड बढ़ेगा। तो टू स्टिमुलेट डिमांड, ये भी ऑब्जेक्टिव हो गया Promotion का। Then है टू रिमाइंड द कस्टमर्स। यहाँ पे क्या होता है कि आपने देखा होगा कि बहुत छोटे-छोटे पाँच दस सेकंड के एडवर्टीजमेंट्स आपने देखे होंगे, तो वो क्या है, वो एक तरीके का रिमाइंडर होता है। तो Promotion का यूज भी जो है वो रिमाइंडर, रिमाइंड करने के लिए किया जाता है कि ताकि कस्टमर आपके प्रोडक्ट को भूले ना, क्योंकि मार्केट में बहुत सारे प्रोडक्ट आते रहते हैं, जाते रहते हैं, तो इससे आपका प्रोडक्ट के बारे में भूले ना और आपका प्रोडक्ट वो परचेज करता रहे। तो Promotion का यूज जो है रिमाइंड करने के लिए भी होता है। टू डिफरेंशिएट द प्रोडक्ट, आपका प्रोडक्ट आपके कंपटीटर से डिफरेंशिएट करने के लिए भी आप Promotion का यूज करते हैं। आपने बहुत सारे ऐसे एडवर्टीजमेंट्स देखे होंगे जहां पे एक जो डिटर्जेंट है वो दूसरे डिटर्जेंट से कंपेयर करता है और दिखाता है कि वो कितने कम में जो है आपका जो कपड़ा है, आपका क्लोथ है, वो अच्छे से चमका सकता है। तो ये क्या है, डिफ्रेंशिएट करना, करना है कि आपका प्रोडक्ट उनके प्रोडक्ट से अच्छा है, आपका प्रोडक्ट उनके प्रोडक्ट से सस्ता है। इस तरीके से आप जो है डिफ्रेंशिएट करते हैं वो किस, किसका यूज करके, Promotion का यूज करके। वहीं पे जो नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव होता है that is to build image. आपने बहुत सारे ऐसे प्रमोशनल मैसेज देखे होंगे जहां पे कंपनी ये बोलती है कि अगर आप उनका प्रोडक्ट परचेज करेंगे तो उसमें से प्रॉफिट में से कुछ हिस्सा जो है वो गरीब बच्चों के जो है पढ़ाई पे, एजुकेशन पे खर्च करेंगे। तो ये क्या है, ये इमेज क्रिएट हो रहा है, पब्लिक रिलेशन जनरेट हो रहा है। आपके अंदर भी ये चीज़ जगेगी कि चलो अच्छा है कि अगर मैं ये प्रोडक्ट परचेज करूँगा तो जो है हमारे पैसे का कुछ ना कुछ यूज जो है वो गरीब बच्चों की पढ़ाई में खर्च होगा। इसी तरह से आपने देखा होगा बहुत सारी कंपनी जो, जो सोशल वेलफेयर से रिलेटेड काम करती हैं, जो है कहीं पर भूकंप आ गया, बाढ़ आ गया, तो वहाँ पे उन्होंने पैसा खर्च किया, लोगों की मदद की, या फिर पार्क बनवा दिया, स्कूल बनवा दिया, ठीक है, तो स्पॉन्सरशिप कर दिया। तो ये क्या है, ये पब इमेज बिल्ड हो रही है और इसका भी Promotion कंपनी करती है। अब हम बात कर लें कि मेथड ऑफ Promotion की, तो कैसे, मतलब कि किस तरीके से जो है आप Promotion कर सकते हैं। तो यहाँ पे नॉर्मली दो तरीके होते हैं, पहला होता है पर्सनल सेलिंग, दूसरा होता है non personal selling. Personal selling में क्या हो गया कि जहाँ पे फेस टू फेस जो है इंटरेक्शन होता है किसके बीच में, सेलर और बायर के बीच में, क्लियर। वहीं पे नॉन पर्सनल सेलिंग हो गया जहाँ पे फेस टू फेस इंटरेक्शन नहीं होता, जैसे कि आजकल आप देखते हैं कि ऑनलाइन हो गया, ऑनलाइन आप अमेज़न पे चले गए, फ्लिपकार्ट पे चले गए, वो क्या है, नॉन पर्सनल है। तो नॉन पर्सनल में advertising, sales promotion, public relation, publicity, ये सारी चीज़ें आती हैं। तो इन सभी को हम आगे डिस्कस करेंगे एक एक करके promotion mix में। Promotion mix, तो आपने marketing मिक्स में फोर पी पढ़ा होगा। फोर पी यानी प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस, Promotion. तो फोर्थ पी जो होता है वो है promotion mix. Marketing mix और promotion mix दोनों के ऊपर वीडियो बनाए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से देख सकते हैं। Promotion mix क्या हो जाएगा, कॉम्बिनेशन ऑफ Promotion टूल, यानी कि जब आप बहुत सारे अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट Promotion टूल का यूज करके आप जो ऑर्गेनाइजेशन है वो अपने कम्युनिकेशन ऑब्जेक्टिव को अचीव करती है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, promotion mix कहते हैं। तो combination of promotion tools used by organisation to achieve its communication objective. Communication objective क्या हो जाएगा, creating, maintaining and increasing the demand of goods and services. तो promotion mix का मतलब कि different tool, combination of different promotion tools to achieve the organisational communication objective, वही चीज़ promotion mix होती है। तो अब promotion mix में सात आठ जो है elements होते हैं। तो सबसे पहले आप सभी ने पढ़ा होगा advertising. Advertising क्या होता है, तो देखिए advertising क्या होता है कि हम आ, किसी advertising कंपनी के पास जाते हैं, उनको पैसा देते हैं और जो है हमारा प्रोडक्ट की प्रेजेंटेशन करते हैं। तो क्या हो जाएगा, any paid form of non personal presentation and promotion of idea, goods और services by an identified sponsor. तो अब जो है आप देखते होंगे न्यूज़पेपर में बहुत सारे एडवर्टीजमेंट, टीवी में मूवीज़ के बीच में, सीरियल्स के बीच में एडवर्टीजमेंट, न्यूज़ में जो है एडवर्टीजमेंट, रेडियो में एडवर्टीजमेंट, तो अलग अलग जगहों पे जो है आपको जो है प्रेजेंटेशन, नॉन पर्सनल प्रेजेंटेशन सुनाया जाता है। रेडियो में कोई भी एडवर्टीजमेंट प्रोडक्ट हो गया, टीवी में एडवर्टीजमेंट दिख रहा है, न्यूज़पेपर में आपको एडवर्टीजमेंट दिख रहा है, तो वो क्या है, पेड फॉर्म है। यानी कि जो कंपनी होती है वो न्यूज़पेपर को, रेडियो वालों को या फिर टीवी वालों को जो है पैसे पे करती है और तब वो जो है प्रेजेंटेशन दिखाते हैं कंपनी के प्रोडक्ट का। तो ये प्रिंट मीडिया भी हो सकता है, न्यूज़पेपर, मैगजीन्स, ब्रॉडकास्ट मीडिया यानी कि रेडियो, टेलीविजन पे, नेटवर्क मीडिया यानी टेलीफोन, केबल, सैटेलाइट, वायरलेस पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो गया जैसे audio, video tape, video disc, CD ROM, web page यहाँ से, और डिस्प्ले मीडिया यानी कि जो आप घर से बाहर निकलते तो बिल बोर्ड, साइन, पोस्टर देखते हैं, तो वहाँ पर जो है प्रेजेंटेशन होता है नॉन पर्सनल। तो ये क्या होता है, advertising कहलाता है। तो ये क्या है, promotion में इसका एक तरीका है कि आप इसके थ्रू Promotion कर सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है, that is sales promotion. Sales promotion यानी कि यहाँ पे आप अपने सेल्स को बढ़ाते हो। तो कैसे बढ़ाते हो, आप शॉर्ट टर्म इंसेंटिव्स देते हो, variety of short term incentives to encourage trial और purchase of a product और सर्विस। यानी कि यहाँ पे हमारा जो शॉर्ट टर्म इंसेंटिव इसलिए हम देते हैं ताकि वो लोग हमारे प्रोडक्ट को ट्राई करें और परचेज करें उसके बाद। तो यहाँ पे क्या होता है, जैसे फ्री कूपन्स होता है, फ्री कूपन्स हो गया, सैंपल हो गया, प्रीमियम हो गया, तो ये सब हम क्या करते हैं, कस्टमर्स को प्रोवाइड करते हैं जिससे कि कस्टमर ट्राई करे। जब कस्टमर एक बार ट्राई कर लेता है तो उसके बाद फिर वो हैबिचुअल होता है, उसके बाद वो वो परचेज करने लगता है उस चीज़ को। जैसे जियो में आपने देखा होगा कि जियो में पहले फ्री में बांटा गया, उसके बाद धीरे धीरे आपसे पैसे चार्ज करने लग गए। इसी तरीके से केएफसी का है कि आप जो है कोई भी चीज़ खरीदोगे या फिर केएफसी मील जो है किसी भी केएफसी मील के साथ जो है आपको फ्री हॉट विंग्स मिलेंगे। तो ये हॉट विंग्स पहले फ्री मिलेंगे, उसके बाद फिर धीरे धीरे आपको फ्री जो है बंद हो जाएगा और उसके लिए आपको पे करना पड़ेगा। तो sales promotion, यहाँ पे सेल्स को बढ़ाने का तकनीक होता है, या कूपन्स हो गए, या फ्री कूपन्स हो गए, या डिस्काउंट हो गया, तो ये भी सेल्स को बढ़ाने का तरीका है। तो जैसे इसमें कंज्यूमर promotion होता है, जैसे सैंपल, कूपन, प्रीमियम। इसी तरीके से इसमें ट्रेड promotion होता है, जैसे कि advertising हो गया, डिस्प्ले अलाउंस हो गया, तो उसमें जो ट्रेड promotion होता है। इसी तरह बिजनेस एंड sales promotion होता है, तो कंटेस्ट फॉर सेल्स रिप्रेजेंटेटिव, यानी कि जो सबसे ज़्यादा सेल करवाएगा उसको जो है अवार्ड मिलेगा या फिर प्राइज मनी मिलेगा। तो अलग अलग तरीके के जो है sales promotion होते हैं। तो कुछ कस्टमर्स के लिए होते हैं, कुछ ट्रेड promotion के लिए होते हैं, कुछ बिजनेस और सेल्स फोर्स को प्रमोट करने के लिए होते हैं। नेक्स्ट जो है promotion mix का that is event and experiences. तो आप सभी ने देखा होगा बहुत सारी कंपनीज जो है स्पॉन्सर्ड एक्टिविटीज़ और प्रोग्राम्स जो है आपके आसपास होती रहती हैं, जिसमें वो डेली और स्पेशल ब्रांड रिलेटेड इंटरेक्शन करते हैं कस्टमर से। तो वही चीज़ क्या होती है, इवेंट एंड एक्सपीरियंसेस। तो कंपनी स्पॉन्सर्ड एक्टिविटीज और program design to create daily और special brand related interaction with customers या कंज्यूमर्स, जैसे कि स्पोर्ट हो गया, आर्ट हो गया, एंटरटेनमेंट हो गया, या फिर कॉज इवेंट रिलेटेड कोई भी फॉर्मल एक्टिविटीज़ हो गई, तो वो जो है इवेंट और एक्सपीरियंसेस में आ जाता है। आए दिन आप जो है आसपास में देखते रहते हैं। इसी तरीके से नेक्स्ट जो promotion mix का है that is public relation and publicity. तो पब्लिक रिलेशन publicity में नॉर्मली क्या होता है, जैसे इंटरव्यूज हो गए, और जो कंपनीज इंटरव्यू दे रही हैं, टेस्टिमोनियल्स हो गए, स्पॉन्सरशिप दे रही हैं कंपनीज, तो ये क्या है, ये पब्लिक रिलेशन एंड publicity होता है। Variety of program directed internally to employee of the company और externally to consumer, other firms, the government and media to promote और protect a company's image और इट्स इंडिविजुअल प्रोडक्ट कम्युनिकेशन। यानी कि यहाँ पे सिंपल सी बात है कि जब आप पब्लिक के साथ रिलेशन बनाते हो, यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट मेन मोटिव नहीं होता, यहाँ पे पैसे खर्च नहीं करते हो, यहाँ पे क्या है कि आप ऐसा काम करते हो जिससे कि आपकी रिलेशनशिप पब्लिक के साथ जो है अच्छी बनती है, गवर्नमेंट के साथ अच्छी बनती है, एम्प्लॉय के साथ अच्छी बनती है, और इससे जो है आपकी publicity भी होती है। तो that is promotion mix का पब्लिक रिलेशन publicity. इसी तरीके से जो नेक्स्ट है promotion mix का element, that is direct marketing. यहाँ पे क्या होता है कि आप डायरेक्टली कस्टमर से जो है डील कर रहे हैं, आप चाहे ईमेल के थ्रू कर रहे हैं, चाहे टेलीफोन, फैक्स, ईमेल, इंटरनेट, या फिर जैसे भी है, आप जो है डायरेक्टली कम्युनिकेट करते हो, सॉलिसिट रिस्पॉन्सेज, यानी कि जो प्रोबेबल पॉसिबल कस्टमर है उनसे बातचीत करते हो, कस्टमर से डील करते हो, तो ये डायरेक्ट marketing है। इसी तरीके से जो नेक्स्ट है that is W O M marketing, यानी कि word of mouth marketing. यहाँ पे क्या है कि people to people oral, written और इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन जब होता है किसी भी प्रोडक्ट को लेकर, ब्रांड को लेकर, सर्विसेज को लेकर, तो वही चीज़ क्या कहलाती है, word of marketing marketing कहलाती है, word of mouth marketing कहलाती है। जैसे कि आपने देखा होगा कि आप कोई प्रोडक्ट परचेज करके लाते हो, बहुत अच्छा प्रोडक्ट निकलता है, तो आप दूसरे को बताते हैं, वो तीसरे को बताते हैं, वो तीस चौथे को, तो इस तरीके से क्या हो, कम्युनिकेशन हो रहा है। इसी तरीके से कोई प्रोडक्ट खराब निकल गया तो आप दूसरे वाले को रोकोगे कि ये प्रोडक्ट में लेना बेकार है, तो ये भी क्या है, negative word of mouth communication भी होता है, positive word of mouth communication भी होता है। तो ये भी promotion mix का एलिमेंट है। नेक्स्ट है आपका पर्सनल सेलिंग। पर्सनल सेलिंग में आप सभी ने देखा होगा यहाँ पे क्या होता है कि फेस टू फेस सेलिंग होता है, फेस टू फेस इंट्रैक्शन होता है with one और more prospective purchases for the purpose of making presentation, answering question and procuring order. तो जैसे कि इंश्योरेंस में आप देखिए तो इंश्योरेंस एजेंट जो होते हैं वो भी आपसे आते हैं, मिलते हैं, आपको समझाते हैं, उसके बाद फिर आपसे ऑर्डर लेते हैं। इसी तरीके से आप कहीं भी बाहर चले जाइए तो फेस टू फेस जितने भी लोग आपको आके पेन बस में बैठे हैं, आप पेन बेचने वाले गए, मूंगफली बेचने वाला गए, तो ये सब क्या है, पर्सनल सेलिंग है। तो ये भी क्या है, एक Promotion करने का तरीका है। तो ये डिफरेंट Elements थे किसके, promotion mix के, advertising, sales promotion, publicity, public relation, direct marketing, word of mouth marketing, personal selling. तो ये सब क्या है, promotion mix के Elements. और ये नहीं का कॉम्बिनेशन जब कंपनी ऑर्गेनाइजेशन यूज़ करती है अपने प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए, कम्युनिकेट करने के लिए, तो उसी को हम promotion mix कहते हैं। Wish you all the best, keep watching.